हालांकि पराली को जलाए जाने के मामले पिछले काफी समय से हरियाणा और पंजाब में रिपोर्ट किए जा रहे थे, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट की सख्त तल्खी के बाद पुलिस के कर्मचारी, पुलिस के अधिकारी थानों से निकलकर खेतों में पहुंचे हैं, किसानों को समझा भी रहे हैं और जो लोग नहीं मान रहे हैं उनके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा रहा है। अंबाला के एसएचओ विक्रांत हमारे साथ मौजूद हैं। विक्रांत जी, क्या कार्रवाई आप कर रहे हैं जो लोग पराली जला रहे हैं?
सर, अभी तक हमारे पास संज्ञान में एक ही मामला आया था जो जटवाड़ गांव का पड़ता है। तो ब्लॉक अफसर है, उनके द्वारा कंप्लेंट दी गई थी जो पराली जलाई जा रही थी। तो उसमें हमारे पास एक तो इसमें जुर्माने का है प्रावधान, दूसरा है अगर वो जुर्माना नहीं देता तो इसमें मुकदमा भी दर्ज किया जाता है। तो इसमें जुर्माना भरवाया गया था और उसके बाद हर अम्बाला पुलिस काफ़ी सचेत है और सरपंचों के माध्यम से भी और नंबरदारों को साथ लेके मतलब दिन भर सभी गांव में जाके एक बार सभी को जरूर ब्रीफ करते हैं।
आप सुबह से ही गांव दर गांव घूम रहे हैं, क्या अभी आपको कहीं ऐसा नोटिस में आया कि पराली, मेरे को लगता है अब तो गेहूं की बिजाई हो चुकी है यहाँ पर?
हाँ, बिजाई हो रही है और उसके बाद दोबारा मतलब एक ही कंप्लेंट आई थी, दोबारा नहीं आई है और लोगों को भी हमने जा जाके जागरूक किया है।
गांव के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं और ये बखूबी भी समझते होंगे। आप लोग किसान हैं, क्या आपको पता है पराली जलाने से कितना नुकसान होता है?
सर, पराली जलाने से वायु प्रदूषण होता है, जिसमें सांस लेने में काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। सो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि पराली ना जला के ऐसे ही बिजाई की जाए ताकि हमारा पर्यावरण और सुरक्षित हो सके।
आपके गांव में जलाई गई है आपकी बार पराली?
नहीं सर, यहाँ यहाँ पे तो नहीं सर हुआ ऐसा कुछ भी ना देखने को मिला, ऐसा तो हुआ नहीं अभी तक।
आसपास के गांवों में?
नहीं नहीं, हमारा गांव तो बिल्कुल सही है सर, आसपास के बिल्कुल गांव में कोई पराली नहीं जलाई गई।
तो यहाँ पर गांव के लोग भी हैं, पुलिस भी है और लोगों को समझाने बुझाने का काम भी किया जा रहा है। साथ ही चेतावनी भी दी जा रही है कि इसके बावजूद अगर कोई पराली जलाएगा तो उन्हें कानून का सामना करना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट की तलख टिप्पणी के बाद प्रशासन जागा जरूर है, लेकिन इसे यूं भी कह सकते हैं कि सांप निकल जाने के बाद जैसे लकीर को पीटते हैं। जीटी रोड पर हम मौजूद हैं और यहाँ पर पराली जलाई गई है। आप देख सकते हैं जली हुई पराली के निशान। ये जीटी रोड है और जीटी रोड से सिर्फ चार कदम आप नीचे रखेंगे, यानी कि जीटी रोड से खड़े होकर भी दिखेंगे तो ये पराली किसी ना किसी को जलती हुई नजर आई होगी। और ऐसा नहीं है, क्योंकि अब सीजन निकल गया है और ज्यादातर जो खेत हैं वो इस तरीके से प्लेन हो चुके हैं, यानी कि पराली जल चुकी है। और जलने के बाद जब सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी आई है उसके बाद प्रशासन जागा है। तो कुल मिलाकर दिल्ली और अन्य जगहों पर जो लोगों की सांसों में जहर घुल रहा है वो दरअसल अब काम हो चुका है, यानी कि वो पराली जलाई जा चुकी है और अब लकीर पीटने के नाम पर पुलिस प्रशासन अलर्ट जरूर हुआ है। कैमरामैन गिरीश दुर्गापाल के साथ सत्येंद्र चौहान, मोहाली, आज तक।